पुर्व अध्धाय यावत संजायते किंचित सत्यम स्थावर जंगमं क्षेत्रक्षेत्रग्न संग्योगात तद्धि भरतर शवव यहापे नहीं है असलोप में हमें है पुरा असलोप ऐसे है मत्तब क्या हो गया इती उक्तम इसके पहले अध्ये में जूभी कुछ संग्षायर में स्रिश्टी होती है जूभी कुछ दमानबस्तु और चाहिक अस्थावर हो चाहिक जंगम हो जैङेग चलने वाला हो चाहिक जर्स घी रूग ऊथ़पन्यू कैसे होता है और जिर्द्धि अध्य ऑगवान की दो प्रकिती है एक परस प्रकिती और अप्रकिती शप्त이지 मद्ध्या में बोल करके है आया ऑप्रा गए है वो पराप्रकिति है और एक जीवभूता महाँ भावजा एक दम धारवाते जगत इन दोन के दारा जिसको चेत्र के सब्दों के तरह आपे का गया है इन दोनों के संग्जोग से सारा सुष्टी होती है चेत्र चेत्रेग्न संग्जोगा तयाद विद्यभगवन भास् इति उक्तम तत्र निरिश्वर सांख निरा करनेना चेत्र चेत्रज्य संग्योगस्य इश्वर अधीनत्तम बक्तव्यम निरिश्वर शंख दर्शन का मतलब शिष्टी की प्रेक्रिया कुले के विचार करने वाले जो गैन भाग है उसमें एक बादी इश्वर को माननता दिया एक बाद इश्वर को माननता नहीं दिया सांख दर्शन में और हमारे पूर्व में मंक्सा दर्शन में इश्वर के बारे में कथन नहीं है तो इसलिए सांख दर्शन को बोलते हैं नीर इश्वर सांख पन्तु परमहर्शिक पतंजर ने इश्वर को माननता दिया पूर्वे इश्वर को ले करके बोलने बाला सिष्टी की प्रक्षा और एक इश्वर को नहीं मान करके प्रकृति श्वयंग अपने अब सिष्टी करती है। ऐसा उनकी गतना है। इसलिए बोलता है नीरििश्वर सांक्यो निडा करने Κारने इसलिए आईश्वर के अधिन होकरके ही ओछेत्र करते जे शेत्ररगया शजल्योगा है बुदा गाई्टकर्त allứ इश्वर के आधिन ओक करके जिससे सिष्टि होना संभव थै अध्धारों के माद्धम चिष्टि की प्रक्रिया को बताते हैं वहना संभव है उसको दिखाने के लिए और कैसे होना संभव है यह अध्धा शुरू हो रहा है इसके सिवार और भी बोला है एवं इसी प्रकास के गुन के साथ पुरुष का जो संबन्ध माईक संबन्ध जो प्रतिती होते है इसी के कारण से इनको सद असद जोनी में जन्म लेना पड़ता है गुन के साथ पुरुष कारण होता है इती उक्तम ये भी कहा गया अब इन अवस्था में होता है किस प्रकार की गुन में कैसे संबन्ध होना और उसके संबन्ध होने के बाद उसका फल क्या होना ये कैसे समझे है ये सारा बोलना है तत्र इस विशय में कस्मीन गुने किस गुने कथम संग कैसे अशक तो होता है क्यवा गुना ये गुना क्या पश्तु होता है इह गुना शब्द वरा problematic शब्द है मतलब क्या होता है कि अलग-अलग दर्शनों में अलग-अलग स्थिति में गुनों का अलग-अलग अर्थ होता है अलग-अलग दर्शनों में ये शांख दर्शन में तो यहाँ पर गुन मतब शत्तेरा जतमों तीन गुन को बोलेंगे जोग दर्शन वीज को बोलता है प्रन्तु नए वो शेशिक दर्शन में आके 24 गुन हो जाते हैं चोबिस गुन हो जाते हैं और फिर जो है हमारे धनुस विद्धा में गुन चरहना मतलब हो जो है धनुस को बांधना उसको बोलते हैं गुन टाइट करके बैकरन में जाएंगे तो गुन किसको बोलेंगे फिर देंगे गुना देखोगे गुन का थाक परीवास है मैथमेटिक्स में जाएगे मल्टिप्लिकेशन बहुआर में सामान ने गुन मतलब इस गुट क्वालिटी इसलिए यहां पे जहां पे जिस तर्षन को हम परते हैं उस समय तर्षन के अनुशूर इस गुन सब्दक्याटो को हमको समझना है इसलिए कितात्रकस्मिन गुने किस गुन में कथम संग कैसे उसके साथ जूर जाते हैं हम अशक्ति हो जाते हैं के वा गुना यह गुन क्या बस्त है अतवा क्या क्या बस्त है गुना कैसे हमको बांते है बांते को नहीं किसको जीव को बांते को नहीं एक गुनों के साथ अतात्म करके जो हम बैवार करते है अतात्र नुकुल कर्म करते है अर कर्म करते हैं फल पाने के लिए हमको गुनी हमको बांते है गुनी हमको बांते है प्रकृति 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 प्रकृ उसको ते गुनात अज्यान और उस्य मुक्षम चा जो इसके उपाई को जानते हैं विदू ते परमम यांती ते उस लोग परमपत को प्राप्त करते ये भी कहाई थी उक्तम तत्रव भूत प्रकिती शब्दी ते भ्या भूत और प्रकिती इन दोनों सब्दों से कहा गया जो गुन है। उन गुनों से गुनेभ्य कतम मुक्षनम कैसे मुक्ती होना संभव है ? शैत मुक्षनम, शैत मुक्त चा किमलक्षनम ये ता जोनका प्रश्ण होगा। और ये मुक्त पुरुष का हम पैच्छान कैसे सकते हैं ? कि चक्यमला इती वाक्त अव्यम ये भी बोलना चाहिए इसलिए तद एतत सर्वम इंसाफुत गस्तुओं का गुण क्या है गुण कैसे हम को बानते हैं कैसे हम उसको पैसा नेंगे और इस गुण से मुक्ति के लिए उपाय क्या है ये सब कहना चाहिए मतलब तब हमें एक वक्षमान अर्थम दाभ्यां स्टुवन श्रोत्रिनाम रिजी उत्पत्ते श्रिभगवान वाचव परमिति अब इसमें इन दोनों को कहना है तो इन दोनों विश्था को सुनने के आगरा में नहीं है इसको सुनने से क्या लाब है चलो भगवद गीता पाठन पाठन नहीं पर बंद करते हैं क्या लाब होगा इसको सुन करके तो बोलते हैं नहीं नहीं सुनने आले के अंदर रूची उत्पन करने के लिए तत्र वक्षमान अर्थम आगे कही जाए गनेवाले विषरय को बाबयाम दो स्लोक के माध्धम से स्तुवन स्तुति करते हुए मतल़ इसको सुनने से इसको जानने से क्या लाब होगा उसको कफन के माध्धम से सो ट्रिणाम सुने वालों का दूची उत्पत्ते इस विश्राय को सुनने के लिए दूची उत्पन्नों करने के लिए उत्पत्ती होने के लिए स्विभगवान हुआ जो स्विभगवान आगे और बोलते हैं क्या बोलते हैं आप स्लोप में आ जाईए परंभूयम प्रवक्षामे परंभुयं प्रभक्षामी ज्ञानानाम ज्ञानाम उत्तमाम ज्ञानाम ज्ञानाम उत्तमाम यच्ज्ञात्वा मुनया सर्वे यज्ज्ञत्वामुनया सर्वे पराम्शिध्धी मितो गताहा। परंभुयं प्रभक्षामी ज्ञानाम ज्ञानाम उत्तमाम ज्ञानाम ज्ञानाम सर्वे पराम शिद्धिमितो गता स्री भगオरान वाचो ग्यानाणाम उत्तमम स्रिष्ठम παरम ग्यानाण भूय प्रवक्षामि पहला संट्षी होगा ग्यानाण कितनी प्रकार की ग्यान है संक्षार में यह एक बस्तु की अलग-ब प्रकार की tenha अलग अलग विश है, अलग अलग गैन, समस्तो गैनों में, देखें, दो शब्दों प्रयोग किया, एक उत्तमम और एक स्रिष्ठम, दोनों को लगवग एकी अर्ता है, है न, मत्तब गैन की दिष्ठी में ये उत्तम है, और फल की दिष्ठी में ये स्रिष्ठ है, इस गैन का इसलिए दो सब्दों प्रियो extra करते है भगवानसि Tri Krishna अपक गैनानम उत्मम स्रिष्ठम परंम गैनम शमस्तों गैनों में जो उत्तम गैन है उस उत्तम गैन को देट एक बता है और गैन में कह बता है उसका फ़ल भी सब से स्रिष्ठ है इनों गैन पर और उसका पालन करने से ज तो लाग मिलेगा जदि इसको जान जाओ कि उसका जो फालोगा वो सबसे उत्तम फलाए कि हो फिर दोबार आना नहीं परेगा आना जाना बंद कर देगा इसलिए स्रिष्टम परम गैनम भुय प्रभक्षम यह जो स्रिष्टम गैन को यानि कि भगवान की दिष्टी से यह पह पहुंच के तब बलते हैं इसलिए भूय दुबारा मैं तुमको कहूंगा गैनम प्रुक्षमे इसलाब क्या होगा जद्ज ज्ञ्यत्वा जद्ज ज्ञ्यत्वा मत्तब जिसको जान करके क्या होगा सर्वे मुनयह सारे मुनी ही इस घरवश होगा हम लोग तेशी तो नहीं जाके कमी रह जाता है मत्तब मनन करना मननम एवशीलम जेशं ते मुनिह मननात मुनी मननम एवशीलम जेशं ते मुनिह मुनयह मत्तब किस कोई चिछ को सुन करके उसी को मन में धारन करके बार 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 उसको विचार करके समझ जाए का जो कोशिश है इसी को मनन बोलते हैं इसलिस्टवन के बाद मनन कहिते हैं वेदान तुम्हें तो जज क्याता सर्वे मुनाया हमेसा देखना कि हमारे यहां पर जो कहीं संबुधन करके अधिकरी को कहा कहें कुछ ऐसा सब्द्र प्रयुक्या जिस से अधिकरी को कहा कि इसके एकत्त बोथ कैसे होगा जैदि आप मनन शिल होंगे तो सर्वे मुनाया जो भी इस परकर मुनन शिल होंगे सबी मुनिक है इतहा पराम शिद्धिम गताहा मत्ता इस शरीर को छोर करके पराम शिद्धि मत्तब इस जंक्षार बंधन से मुक्त हो जाता है प्राप्ताहा पराम शिद्धि को प्राप्ता करता है वगव मनुष्य जिवन की लक्षे क्या है उनातीत अवस्था में हम कैसे पहुंच सकते हैं है ना गुन तो रहेगा कहां जाएंगे संक्सार के बाहर तो जा रहीं सकते मतब संक्सार में सारा गुन जो जो भी लिया दिल्ला दिखाई परते हैं प्रांतु ओ एक निर्गुन अधिश् करना तब जाके उस नर्गुन अवस्था में हम पहुंच सकते हैं और नर्गुन अवस्था में पहुंच करके मत्रा मन कोहां पर रखकर कि और जो गुन की लिला kay спокой never जेक देख सकते हैं, गुन किसा तार आत्म हो नहीं करेंगे, इसलिए प्रवक्षापर मोग्ताहिक बेड़ेंगे, जैक आटिकरी विशाई प्रवर्वश हैं तो बता देते हैं, एक इस लुक में अब यहाँ पर उपर मदुश्यतन सर्शति बोलते हैं जिए ग्यानम उत्तमं प्रवक्षा में तो ग्यान क्या अबस्तु है जैसे हमने बोला ना कि ये घट है ये पट है ये मट है ये हिमालय है तो सब के साथ है समझने के बाद अब ये उबाधी को छोड़ करके है क्या अबस्तु है वो समझने है हमको अब इसी प्रकास से मैं घट को जानता हूँ मैं पट को जानता हूँ मैं मट को जानता हूँ इमालाइकों जानता हूँ भगवद गिता जानता हूँ विदान तो जानता हूँ तो ठीक है पंति ग्यान के अवस्तु है उक्या अवस्तु है उसको ले करके सतंत्र विचार करेंगे तो यहां पर ग्यानम उत्तम मुलते ग्यायते अनेन इति ग्यानम परमत्म ग्यान साधनम यह वह गैन है जो परम आत्मा शुद्ध आत्मा ब्यापक आत्मा की गैन के लिए जो साधन है परम स्रष्ठम परम सब्द करता हो क्या स्रष्ठम मत्ताब क्यों परबस्त विशयत्ता है कि कुछ स्रष्ठव बस्त को विशय करने के कारण फिजिक स्केया सीजिक्षिक्ष मैथमिटिस को गया इकानविक्ष को गयान इंगिलिष गयान, हीब्रुau गयान होता। यह गयान इससे अच्छा है यह गयान इससे आच्छा है।eteन जोने जोनMac, लोन में गयान जोने दोने को Самताई के लिए सरुकि tahun sequencing on luck, क्योंकि इस ग्यान का विश्य है संक्षार की सबसे स्रश्टवबस्तु है इस लीए इस प्रकार क्या है कि द्रिशम्तत गैनानाम गैन साधनानाम वहिरंगानाम जग्याद्याम मद्धे उत्तमं उत्तम फलत्वा देखिए स्रिष्टो वस्तु विश्वय करने के लिए ए गैन जो है उत्तम है और क्या बोलता है कि द्रिशम्तत गैनानाम गैन साधन गैनानाम मतलब गैन प्राप्ति कि लिए जितना साधन है, साधन को दो भाग में भी भाजान करता है, एक हो गया वहीरंग साधन, एक हो गया अंतरंग साधन, तहन देना सुबह बोल कर क्या है, कोई साधन नहीं करना है, और यहाँ पर क्या बोल रहे है, साधन करने के बाद साधन छोड़ना है, साधन करने से पहले नहीं, उस हम अंतरंग मेर्ण शाधन थीयुन हानगा हुटतर है? मन कर्म की प्रति नहीं जाता है और मन तर इश्वर चिंतन में लगते हैं, मत्व हमारा कर्म जूग सही हो रहा है कर नहीं हो रहा है ? इसका प्रमान एही है कि भगवान की प्रति भक्ति भगवान में मन अधिक होगा निश्काम कर्म युक का फल है भगवान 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 में लगने लगेगा भगवा चिंतन करने के इच्छा होगी जब इस प्रकार की जी तो भगवाज चिंतन करते-करते फिर एक step आगे तो उपाषना हो जाएगा अंतककन शुद्ध हो जाएगा पिर उपाषना करते-करते बीग्षेब जाएगा इस दो खोतार फिर BY भगवा तत्य क्या पशतु है भगवान की चिंदन करना अच्छा लगेगा next step है उसके बाद third step में क्या हो जगा बाद स्थेफ़ भगवान है क्या अपस्तु ये क्या क्या है लग अलग अलग हम किसी से पूचे भगवान क्या अपस्तु है क्या बेखती पूचते आए महाराज आपको भगवाद दर्शन हुआ मैं तो घवराता हूँ तो आभी भगवाद क्या वस्तु हुआ हुआ यही तो मेरे को समझ में नहीं है अभी तक दर्शन तो दूर की बात है भगवाद भगवाद क्या वस्तु है यह समाज में आ जाता है तब आपको ऐसे लगे कर क्या भगवान को छोर करके कुछ बस्तु देखा जा सकता है कुछ भी बस्तु भगवान को छोर करके नहीं देखा जा सकता है ज़िए भगवत तत्तो क्या बस्तु है ये समझ में आ जाता है तुछ लिए ये तत्व, उसका अंदर क्या बास्तवी की तत्त है, वो जानने की इच्छा होती है, तब जैकर के वेदान तो वाग काम करते है, परणतु अंतिम में क्या होता है, कि इस सारा शास्तर को जला करके, एक अनुखा, बस तो अनुखा अनुखा जो है, मन में गयन शाधनानाम भो पो जाएगा ओधे हूं अम ये तम फलत वा कर पाएंगे उसस्दमी भीशड़ थे हो जाएगा मतलब ये आवाग मनबंद हो जाएगा न तुछात Qa Hello to किद्रियार थेशु वहिरा गमन अंकरमे वाच यह तेरे माध्धय में साथमा स्लोक से ले करके दसमा स्लोक एक अर्वा स्लोक तक होगा यहाँ वहाँ तक जो है एक बतन करके आया तुसरी बोलता है ना तु अमानित्वा देनाम वह भी आपे नहीं बोल ला उससे कुछ अलग जय जञ एक दो प्रकार की साधन चैए साधन कीये बिना साधन छोड़ना से मतलब क्या है कि ढगो साधन देज्ञ जप्रकार हम गंगुत्रियाना चाहते हैं तो किसी बस में बैठा गया वां पे तो जब गंगुत्रिया तो हम बस को छोड़ देToo आए और गंगंगुत्य पहले अगर बस को छोड़ देंगे तब धर उतर पहले ही ढूड़ेंगे कि यहीं कंगोत्री तो नहीं है और फिर नहीं मिलेगा तो फिर पैदाल जाना पड़ेगा धीरे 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 तो ऐसा ही जो है यह इन दोनों से अध्मत्र वहरंग साधन और अंतरंग साधन इसको अप और लगता दूreichen पारमम इती अनेना उत्किस्तव श्ययत्तं उकतं यहाँ पे दो पत दिया एक है परम और एक उत्तां उत्तम उत्तम खब्लदों कि दर यहां पर बोला कि जहत향 जो है एक गयांव लुक्रुष्टjan तो पतरगा एक बदोल थारो यहां पर एक परेप्व में व्षय दिश्टि कर और दुसरे में फल करणा靠ा के सबसी अचा है। इद्रिश्यम गैनम अहम प्रवक्षामी इस प्रकार की गैन के बारे में मैं अभी तुमको कहूंगा इद्रिश्यम गैनम अहम प्रवक्षामी इस प्रकार की गैन को अभी मैं तुमको कहूंगा भूयाँ पुनह मत्तब भगवान बोलना जा-गनाम पहले बोल कर के आया तुनको पूरा समझ में नहीं आया तो शिका करते है, गुरू को बार बार बोलना परते है घुमा-घुमा के दरुदर कर के अर भगवान तंतर जामी है, समझ जाते हैं इसके पहले बारा अध्धायों में अलग-अलग प्रकार से पूरवेश्वских अध्धायों में अलग-अलग प्रकार से वहां भी दो स्लोग ऐसा प्रयोग कर दिया वहां पे जो कर्म जोग में दो आपका सतरह और अठरह नंबर देखो जस्तु आत्म रति रेवश्यत आत्म त्रिप्तस शमानव आत्म ने बचा संतुष्ट तस्षकार्यमन विद्धते ज स्कुछ आत्मा के संतुषयत दिखते जस्तु आत्म रति रेवश्यत आत्म त्रिप्तस शमानव आत्म ने बचा संतुष्ट नांगर्जमन विद्धते नयव तस्षक्रिते नार्थ नाक्रित ने हकस्चनः इसके लिए कोई क्रिया की आवस्य रहता हैं कोई करम करना था उनका पूरा हो गया उध्धै में कुछना कोछ अब भिल करके आया ौइदिश्रम गयन के वारे में ज़िए तुम को दुबारा कहे था इद्रिश्रम ग्यानम आहम प्रभक्षामी भूय अपुन पूर्वेशु अध्धायशु अशक्र दुक्तम पी कई वार कहने पर भी ठीक है भाई फिर यहां में दुबारा क्यूं बोलेंगे क्यूंकि जद ग्यानम ग्यात्वा जिस ग्यान को जान करके मदुशितन चरश्यत अधियां पर लिखते हैं अनुष्थाय अधियाद्व मदुशितन चरश्यते ग्रंतों में एक बिशचाथ मेरे को यही दिखाई दे रह ए साथक अपनी मानसिक अनुष्थाय उसको पर जोड़ दे रहे सुरू समें इस ग्रंतों में विश्चा की तुलनाम या तवानन गि अबने से ले ग्नत्ता मतलब आनुष्ठाय है उसमें क्या अनुष्ठान करेंगे इस तौप रत्वेगे और यहाँ पर अनुष्ठाय को अनुष्ठाय को है कि आगे अनुष्ठान क्या है हे अपने बोलते है मुण यहां यह अनुष्ठान OSMAN के बाद मनन करना ही अनुष्ठान के बाद मनन करना ही य Peng आप यह अनुठान नहीं है तो मुण यह उसन्हां एक सब्द और लिखा संयया नहां सिन्हां vari तो सन्नीयास का परिवशा भगवान सास्ट अध्द्ध तरह क Archives कार्चन की क्या भीब्त्रय के अपने बोल करके आया कर्म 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 कर् योगी भी है और आपने आप दिश्टस लुक मता है नहीं शन्नस्त शंकल्प योगी भवतिक अश्यन जब तक आप कर्म फल से अत्मतब फल इच्छा को नहीं सकते हैं जागतिक बस तु क्या है ये करके मिलेगा ये करको ये भाबना मन से नहीं निकलता है तब तक हम योगी नहीं बन सकते हैं जोगी का कर्लिये परिबास है युक्त इत उच्छते जोगी जिसका मन भगवान से जूर गया वो योगी है और अब मन क्या है संक्सर के विशई को चिनतन करते है तो योगी कैसे सकता है इसलिए उर्षणयास है अधीयास है जो परिच्टस अमिंगता तो हो जाएगा योगी से सन्यासी चा योगी चा निरागनी ना क्रिया जो अनुष्थनादी करना छोड़ दिया क्रिया छोड़ दिया मैं सन्यास ले लिया कोई कर्म कैसे कर से तो वो उसको भगवान स्रीकृष्ण जे सन्यासी नहीं बोला तो मनन शिला सन्यासी नध्यान नक शिन्ना शिन्ना सर्वे जो भी कुछ इस वेक्ति इस पकार से मन को भगवन में लगा सब्सक्राइब को इसको मिला है इसको नहीं मिला है नहीं है सब्सक्राइब को परामशिद्धिम परामशिद्धिम मत्तब मोक्षाख्याम जिसको मुक्ति के नाम से कहा जाता है मुक्ति की कंसिप भी अलग-अलग वादियों की अलग-अलग है पूरो मिवंग सदर्शन में मुक्ति मत्तर सर्ग लोक में जाएंगे देवताओं के साथ शुक भोगेंगे यही मुक्ति है पुरह कर्थरच आगे और आगया उपाशना के दर ब्रह्म लोक में जाएंगे तो उसको ही मुक्ति माना अर्वेदान्ती बोलते हैं अरे ब्यापगतत्तों को जानने से तुम्हारा आने जाने का जगाई नहीं रहेगा इसको समझ नहीं मुक्ति है बंधन इस लिपकार से अलग अलग बादियों की मुक्ति सम्मन वाकि अलग अलग बादियों की तो अलग अलग है सब्सक्राइब एक जीवन मुक्ति कन्सेफ्ट है कई वात युक तो कहता है कि इस शरीर को छोड़ने के बाद ही अब मुक्त हो सकते हैं परन्तु विदान्ती बोलता है नहीं नहीं जदि यहां से उस स्थिति को अनुभब नहीं किया तो आगे जाकर के मिलेगा कि नहीं यहां से अनुभब करना है ब्रह्मई वसन ब्रह्मा पेती देव भुत्वा देवान पेती यह दोनों आपको विरदान्त में आया हुआ है यहां पर यह शरीर रहते रहते अपनी ब्याफ़कता को अपनी पूर्णता का अनुभब कर लेंगे तो हम जाकर किसी बोलते हैं दे प्ञाफदीर रहते हैं तो राजा पतिरिश के पास आय। तो 32 साल थ को बताति यहां नहीं किए और फिर पूछा है क्या दोगित नर्फ है जिए आ प्य centers सें कि इंद्र चाहता था हम अशुरों के उपर विजय प्राफ्त करें उसी लोग को पर साशन करें इस वह सोचा की वास इस कहन को कोई एक चीज है जिसको जानने से हम सब को पर साशन कर सकते हैं तो वह इस भाबना को ले करका आया था वहां पर तव इंद्र ने एक ही उपदेश किया एक उपदेश करने के बाद क्या जाइश्वक्षी नी पुरुषवद्र श्यते इंब रोचन कर समझ माया कि च्हाया पुरुष बोल रहे हैं तो च्हाया तो कोई बश्तु ने तो शरीरी आत्मा है चला गया और वह अपने मित्रों को अपने बरादरी को एही समझाया भगवार भास्तर को महाँ पर मजा से लिखते हैं किसी लिए जो लोग अभी भी अशुरी नहीं है जो चारवाग पंती है शरीरी आत्मा है ओ चारवाग पंती वाली जो विरोचन सम्प्रदा है इंद्रों को लगा कि आर यह तो ठीक नहीं हुआ घरवार हो गया ममला फिल पापस आया तीन बार ऐसा भापस आनके बाद चोथ अपने महीमानम चरती जज़ा शुपतम ना कंचनम शपन पर इस प्रकार से तीन बार बोलने के बाद पर इंद्रों कि अपने को भी नहीं जान पाते गुष्टक पी कैसे जानेंगे यह भी मुक्ती नहीं हो सकता है एव कि अपने के बाद पर इंद्रों को भी नहीं हो सकते हो तुम कूसिक अधिनों करके जेना परेगा यह जो देह बंधनात गता प्राप्ता शरीच से ज़ित आत्म बुद्धि छोड़ जाता है और शरीरं बाबशंत ना प्रिया प्रिया स्पिशतो अब बताओ मरने का बाद यह समझ में आएगा कि नहीं किसी वस्तु में क्या धर्म है क्या गुन है क्या जानना है वो उसको करने से समझ में आएगा कि नहीं करने से समझ में आएगा वो है वहाँ पर बस्तु उसको परिक्षा करता ही नहीं समझ में आएगा तो इसलिए इसी प्रकाश से यह जिवन मुक्त है मतलब हम किसी कर्मों को करते हुए कर्मों को करते हुए हमारी भगवान के प्रतिप्रिती आ रहा है कि कर्मों के प्रतिपीता है वो करेंगे तम नहीं समझ में आएगा ठीक इसी प्रकास यहां पर शरीर रहते रहते शरीर के साथ आदात मतलिद में कुछ हुआ तो मन उसी को च तर भी हो जाएगा अपने लिए उसके प्रति को उद्विग्नता मन में हो रहा है कि नहीं हो रहा है यह चीज धीरे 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 अपने को समझना है तब क्या हो जाएगा दिह बंधनाद गता यह शरीर से करता तादात मता कितना जुड़ा हुआ है और कि लगके बोले इतना ह प्रतित अवस्था को जदी हम समझते हैं गुन से पार क्या चीज बंधन को समझते हैं तब क्या हो जाएगा पिर शरीर के साथ जो तादात मता धीरे धीरे छुड़ जाते हैं और वह जो है जन्म मित्यों के बंधन से मुक्ति नामग जो है सिती है शरीर प्राप्ति रुप जो बंधन है उससे चूड़ जाता है इतव देह बंधनाद गता प्राप्ता वो लोग प्राप्ता करते हैं मून यहां प्राप्ता भवन्ति मुनी लोग इस परकर को प्राप्तो करने वाली हो जाते हैं यह पहला स्लोक हो गया आगे और बोल है देखी छोटा साइब क्योंकि दोन स्लोक के दरह क्या कहना चाहता है पहले बोल दिया जिस विद्दा को भगवां स्थिक्ष्ण कृष्ण के लिए देखो जो इस गयान को प्राप्तो करोगे तो यह लाब होगा तो पहला में यह बोले इसमें क्या लाब दिखाया कि संक्षार बंधन से छोड़ जाओगे ज़ ग्यात्या मुझे शर भी परामशिधी में तकराबाद आदब पराप्तों करता है मुक्ति नामक परामषिधी को फिर आके और बोलता है इदम ग्यान मुपाष्रित्य मम साधर्म्यमागता मम साधर्म्यमागता स्वर्गी पीनु पजायंते प्रलहे ना व्यथंतिच प्रलहे ना व्यथंतिच इदम ज्ञायन मुपास्वित्य मम साधर्म्यमागता सरगी पीनु पजायंते प्रलहे ना व्यथंतिच इस ग्यान को जदिआप आस्ट्राय करके चलोगे ना उपास्ट्राय करना उपास्ट्री पाथ इक साथ अपने साथ ताथात्म करके इस लाइन में कोई भी अन्वाई नहीं है बिलकूर उच्छी प्रकार के शुनना पड़ेगा तो वह क्या हो जाएगा भगवान की जो स्वरूब भुद्ध मतब धर्म है उसाथ एक हो जाएगा स्वर्गे पीना उपजायत जब अगला स्रिष्टी होगा उस शरीर में उस शरीर लेकार के नहीं आएगा केवल इतना ही नहीं प्रलये न व्यथंतिच प्रलय काल में अथवा मृद्ध काल में उसका कोई व्यथा भी उत्पन नहीं होगा कितनी प्रकार की प्रले है चार प्रकार की प्रले है एक होगे नित्य प्रले है एक होगे अवांतर प्रले एक होगे है महा प्रले और एक होगे आतनतिक प्रले नित्य प्रले मतलब जो हम सुशुप्ति अवस्था में जाते हैं वोगे नित्य प्रले वो नित्य प्रले में सार वस्तु का ग्यान आपसे चला जाता है और उठकर के मैं रहता हूं कुछ नहीं रहता हूं इन पूरा होता है तब ब्रह्मा जी पूरा होता है तब ब्रह्मा जी सोजाते हैं तब सारा इंद्रियादी फंक्षन करना बंद कर देते हैं यह होगे अबांतर प्रले जब ब्रह्मा जी के सौ साल पूरा होता है तो ब्रह्मा जी के सौ साल पूरा होने पर जो इश्वर अवस्ता में आ जाते हैं सब उसको बोलते हैं महा प्रले और एक होता है आतन तेक प्रले जो ग्यानी के दिश्टि में होता है मत्तब जहां पर इसकी स्थितियादी चारे सारा ही चाला जाता है पंतु इस चारो प्रलय जिस परकार सुशुप्त रूपर प्रलय का हम शाक्षी रूप में बिद्धमान है इसी परकार इबाकी तीनों प्रलय का भी शाक्षी मैं जिंदर रहता हूँ एक मैं हिने तो प्रलय शिद्ध नहीं ह आखाई प्रलाय है ना व्याथित नहीं है दियान लगकारी कि प्रमानित करने के लिए प्रलय हो जाता है इसलिए हाँ पर बोलते है प्रलय ना व्यत्थान देचाए प्रलय काल में भी उसका कोई दुख नहीं होता क्योंकि अपना स्थित्त द रहता है अस्थिरुप पर जो मेरा स्वरुप है इस प्रका इस ग्यान को समझने के फल्शिरुप क्या होगा जन्म भी नहीं होगा और प्रलय में आपका कोई दुख व्यत्था भी नहीं होगा समय तो दुख उत्पन्न कर रहा है हो गया पूरा आज यहीं पर रखेंगे क्योंकि इसके बाद में यहाँ पे अच्छा यह बताई एक जदी सोवा तीन बज़े करते हैं कि उसी तरह हम जी बोल रहे थे कि इसके बाद में जो क्लास है ना सोवा चार चार बज़े है चार चार बज़े है तो आदा गंट समय जो है यहाँ पे बैठना परेगा तो हम जदी सोवा तीन बज़े शुरू करते हैं तो सोवा चार बज़े हम समप्त कर देंगे तो पंदा मिनिट में मत्व कुटि समय जी कर जो भी होगा तो आप लोग जो नहीं रहे तो बतालग है और जो सुनते हैं तो उनके लिए अधिक समय गया अप नहीं होगा तो तरह हम जी बोल रहे थे कुटि जो मैं बोला देखी ज़िए हमारे प्तिक और को लगा आप में ठीक सोवा चार बज़े ही समप्त कर देंगे एक दो मिनिट पर अधा कंट समय तक नहीं जो विद्दार थी लोग होते हैं न क्योंकि थोड़ा बहर जाना पानी पिना आदी का वस्रेकात होते हैं इसलिए इसलिए सोचे थे तो देखते हैं जैसे भी होगा ठीक है एक फैदा हम उठा सकते हैं कि चार दस तक पाट चला देंगे तो बैठना कम परेगा और हमारे जल्दी समप्त हो जाएगा ठीक है न त्रीन बरे से शुरू करेंगे और चार दस तक पढ़ चलाएंगे उससे पहमारे इसको आधिक नहीं जाएंगे तो क्या हो जाएगा थोड़ा पाट भी चल जाएगा और जो है आपको खाली समय इंतजार भी नहीं करेंगे हाँ ओम बंशी विभूसित करान नवनीर दाभात पीतां बरादर नभिंब फलादरोष्टात पूर्णेंद सुन्दर मुखादर विंद्रनेत्रात कृष्णात परंकिमपितत्तमां नजाने ओम पूर्णमदः पूर्णमिदम पूर्णात पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेभावसिष्यते ओम शान्ते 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 स्षचिदानन्द भगवान की जै स्षच गुरुदे भगवान की जै ओम लमुनारायनाया